अप्रैल के बाद आप कोई भी ईवी नहीं ले पाओगे। क्या ईवी बंद हो रही? नहीं, ईवी बंद नहीं हो रही। ईवी की जो प्राइस है वो हाइक हो रही, चाहे वो एथर हो, ओला हो, सिंपल वन हो, इवन अपनी चेतक हो या कोई भी कार हो। ये पूरी इलेक्ट्रिक व्हीकल इंडस्ट्री के ऊपर है, क्योंकि जो fame 2 subsidy है उसका दी एंड होने वाला है 31 March 2024 को। जी हाँ, 15 जनवरी को इंडस्ट्री ने अपना गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट किया था कि इसको एक्सटेंड किया जाए, बट 1 फेब 2024 को निर्मला सीतारमन जो कि बजट मिनिस्टर है, तो यहाँ पे खुलासा हुआ कि फेम 3 में अब आपको कितनी subsidy मिलेगी। फेम का जो सिस्टम था वो 2015 से चालू किया था कि इंडिया में लोग ज़्यादा से ज़्यादा ईवी व्हीकल ले ताकि जो पॉल्यूशन का रेट है वो कम हो। बट उस टाइम साल भर में पूरी की पूरी 2 से 3 हज़ार व्हीकल मतलब इलेक्ट्रिक व्हीकल सेल होती थी। अब यहाँ पे लाख, दो दो लाख, दस दस लाख इलेक्ट्रिक व्हीकल एक साथ सेल हो जाती है एक दो साल के अंदर। तो उसी को देखते हुए कि फेम 3 की अब ज़रूरत उतनी नहीं पड़ेगी, तो फेम 3 को क्या कम कर दिया गया या बंद कर दिया गया और इसका नुकसान क्या है, आपको आखिर जानना ही है। fame 3 subsidy में होता है क्या, तो आपकी जो व्हीकल की प्राइस है वो इंक्रीज हो जाएगी। एक मोटा मोटा एग्जांपल देता हूँ, अगर आपकी एक्स शोरूम प्राइस अभी पड़ रही है फिलहाल 1,20,000 या 1,10,000, वो पड़ेगी आपको 1,40,000। सिंपल सा एग्जांपल है कि 15,000 रुपये तक का आपको बढ़ते हुए दिख जाएगा। कोई कोई मॉडल में 8,000 से लेकर 20,000 तक का फर्क आएगा पूरे इलेक्ट्रिक व्हीकल में। उससे ज़्यादा नहीं हो सकता, 25,000 के ऊपर कोई भी इलेक्ट्रिक व्हीकल हाइक नहीं होगा। और मिनिमम टू मिनिमम आपको 8,000 एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा, जो कि हमारी बहुत ही लिमिटेड ईवी आती है जो कि 40 की स्पीड से ऊपर नहीं जाती, उनमें बात करो। बाकी ओला की सीरीज़ ले लो, एथर की सीरीज़ ले लो, इसमें आपको 15,000 रुपये पे करना पड़ेगा। बेसिक मॉडल में भी चाहे आप एक्स लो, 4 किलो वाट लो, 3 किलो वाट लो, इवन एस वन एयर लो, तो आपको इतना पता होना चाहिए कि अगर आप अप्रैल में लेते हो कोई भी ईवी तो आपका 15,000 एवरेज बजट और एक्स्ट्रा बढ़ने वाला है। तो आप क्या कर सकते हो, अभी आपको ईवी लेना सेफ है, कौन सी ईवी आपको लेनी चाहिए और ये सच में होने वाला है या fame 3 subsidy और बढ़ सकती है। अगर बढ़ेगी तो आपको कॉस्ट और कम लगेगा, 15,000 ज़्यादा नहीं, 15,000 और कम हो सकता है आपकी इलेक्ट्रिक व्हीकल में। तो आपको जो S one pro gen two अभी एक बीस या एक तीस की पड़ रही है, वो आपको एक दस की भी मिल सकती है। तो पूरा सर्च क्या है, आपको रुकना चाहिए या कोई और व्हीकल ले लेना चाहिए, कौन सी कंपनी की व्हीकल अच्छी रहेगी ईवी सेक्टर में, और fame 3 subsidy का बजट कितना है, सब कुछ एनालाइज करते हैं। सबसे पहले यार वीडियो को लाइक कर दो और सब्सक्राइब कर दो। हम लोग 10,000 सब्सक्राइबर बस करने ही वाले हैं, बहुत ही लिमिटेड सब्सक्राइबर बचे, तो सब लोग सब्सक्राइब करोगे तो जल्दी से हो जाएंगे। मुझे भी अच्छा लगेगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, फ्री होता है, एक बटन टैप करो सब्सक्राइब हो जाएगा, और वीडियो को लाइक जरूर कर देना। तो ये बिल्कुल सच्चाई है कि fame 2 subsidy जो है 31 March 2024 तक ख़त्म हो जाएगा। ओला ने फैब तक का ऑफर दिया है, क्या पता वो मार्च में भी कंटिन्यू रखे, क्योंकि fame 2 subsidy तो एंड होने ही वाला है अपना। इस वजह से वो उन्होंने सोचा कि अपनी गाड़ी जितनी ज़्यादा सेल होगी उतना ज़्यादा उनको प्रॉफिट होगा। बट अगर fame 2 subsidy ही ख़त्म कर दी जाएगी या कम कर दी जाएगी तो वो चाह के भी उसका प्राइस कम नहीं कर सकते, क्योंकि उनको बहुत ज़्यादा लॉस हो जाएगा, क्योंकि वैसे ही ऑलरेडी प्राइस बढ़ जाएगा और ऊपर से वो कितना ही कम करेंगे, कितना ही ऑफर देंगे। तो इस वजह से उन्होंने सोचा कि एक अच्छा दिमाग लगाते हम लोग अपनी पूरी प्राइस डाउन कर देते। वहीं सिंपल वन की जो प्राइस इतनी ज़्यादा हाई है, ऊपर से इसमें fame 2 subsidy और कम हो जाएगा तो और ज़्यादा इसकी प्राइस बढ़ जाएगी। तो आप कोई भी ईवी व्हीकल लो, बिगॉस लो, ओला लो, हीरो लो, कोई भी लो, चेतक लो, हर किसी का प्राइस अब बढ़ने वाला है 31 मार्च के बाद। और जो जो कंपनी अभी ऑफर दे रही है, जैसे कि एथर फोर फिफ्टी एस में भी फिलहाल ऑफर है, चेतक में भी ऑफर है और यहाँ पे ओला में भी अपना ज़बरदस्त ऑफर चल रहा है। तो ये इसलिए दे रही है कि आप चाहो तो फरवरी मार्च तक ले सकते हो, पर ज़्यादा दिन का टाइम नहीं है, बहुत ही लिमिटेड दिन बचे। तो क्या ईवी लेना चाहिए या fame 3 subsidy का बजट और ज़्यादा है? तो सच्चाई ये है कि जो 2023 फाइनेंशियल ईयर था उसमें जो ईवी सेक्टर का जो बजट था वो 4,700 करोड़ समथिंग रुपीज़ था, बट अभी जो है वो 2671 करोड़ रुपीज़ किया गया है, यानी कि 2024 से 2025 तक का बहुत ही कम है ये, मतलब आधा हो गया, 44% से भी ज़्यादा इसमें रिड्यूशन हुआ है, जिसके वजह से आपकी जो प्राइस है ईवी की वो बढ़ने वाली है। जैसे कि मैं एक बेसिक एग्जांपल देता हूँ, अगर सपोज आपकी गाड़ी की एक्स शोरूम प्राइस है 1 लाख रुपीज़, एक बेसिक एग्जांपल है, तो उसमें आपको जो एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा वो बारह हज़ार रुपये एक्स्ट्रा और पे करना पड़ेगा आफ्टर 1 अप्रैल। वहीं अगर आपकी गाड़ी की एक्स शोरूम कॉस्ट है one lakh forty nine thousand rupees, यानी कि 1.5 लाख रुपये, तो आपको वहाँ पे मोटा मोटी सत्रह हज़ार रुपये ज़्यादा पे करना पड़ेगा। तो इससे याद है आपको ओला एस वन प्रो का एग्जाम्पल ले लेता हूँ। ओला एस वन प्रो की जो प्राइस थी वो थी one lakh forty eight thousand something, उसमें आपको अब जो एक्स शोरूम प्राइस पड़ेगा वो पड़ेगा 1,60,000 के अप्रॉक्स। उसमें अब कंपनी क्या करेगी आफ्टर सेल्स के लिए कि उसमें अब चीज़ की क्वालिटी और डिक्रीज़ की जाएगी, तब नया प्रोडक्शन से वैसा कुछ काम चलेगा। बट ये कंफर्म है कि fame 3 subsidy पूरी तरीके से आधी हो चुकी है, 44% का रिडक्शन है। आप चाहो तो इसको पूरे इंटरनेट में, न्यूज़ में, सब कुछ बजट से आप इसको चेकआउट कर सकते हो। आपको मेरी बात सुनने की ज़रूरत नहीं है, किसी और यूट्यूबर की बात सुनने की ज़रूरत नहीं है, होगा नहीं होगा आप खुद समझदार हो, आप गूगल करिए, सब कुछ रिसर्च करिए, 10-15 आर्टिकल पढ़िए अलग अलग पेज का, आपको सब में पता चल जाएगा कि 44% का रिडक्शन हुआ है, 2671 करोड़ रुपीज़ का बस बजट मिला है 2024 से लेकर 2025 में, जो कि पिछले साल हुआ करता था 4000 समथिंग करोड़ रुपीज़ का। तो आप देख सकते हो पूरा आधा पैसा डाउन हुआ, तो आपको जो subsidy भी है वो थोड़ी सी कम देखने को पड़ेगी फेम 2। अब बात करते हैं स्टेट subsidy की। तो स्टेट subsidy यार वैसे ही बहुत सारे स्टेट में बंद है, फिलहाल कुछ स्टेट में मिलती है बट वो लोग देना नहीं चाहते, कुछ स्टेट में जल्दी मिल जाती है और कुछ स्टेट में दो-दो साल हो जाते हैं वहाँ पे subsidy मिलती है नहीं मिलती है और कस्टमर खुद भूल जाते हैं। तो गाड़ी की जो बेसिक प्राइस है आप मान के चलिए 1,20,000 रुपये, उसमें और एक्सटेंड हो जाएगा। अभी जो fame 2 subsidy डाउन होगा तो 1,30,000 रुपये आप मान के चलिए। उसके बाद आपको अपने स्टेट से भी नहीं मिलेगा, तो आपको गाड़ी लेने का फ़ायदा ही क्या हुआ। 1,30,000 तो एक्स शोरूम बता रहा हूँ, इंश्योरेंस लोगे, कुछ कुछ पार्ट्स लगाओगे तो 1,45,000 की बेसिक गाड़ी आएगी। एस वन प्रो आपको कितने की पड़ेगी उस हिसाब से कैलकुलेट करोगे तो 1,80,000 की एस वन प्रो पड़ेगी और subsidy बिल्कुल नहीं मिलेगी। और किसी स्टेट में subsidy नहीं है स्टेट subsidy, तो वहाँ स्टेट में भी subsidy नहीं मिलने वाली। तो पूरी तरीके से ये आपको लॉस ही होने वाले। और कंपनी जितना बोलती है उतना स्टेट subsidy बिल्कुल नहीं मिलता है, बिल्कुल भी नहीं मिलता है। मेरी एस वन में बोला गया था चौदह हज़ार रुपये मिलेगा, बट वहाँ पर जब आर टी ओ गया वहाँ क्लेम करवाने तो आठ हज़ार रुपये का क्लेम अप्रूवल हुआ है। अभी तक अकाउंट में पैसा नहीं आया, जब आएगा तो मैं आपको पूरा प्रोसेस बताऊँगा कि क्या क्या डॉक्यूमेंट लेके जाना पड़ता है, कितने दिन का टाइम लगा। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। हर स्टेट का मैं बता सकता हूँ, बट मैं फिलहाल छत्तीसगढ़ से हूँ, दुर्ग से हूँ, तो यहाँ का मैं आपको ईजिली बता पाऊँगा। तो स्टेट subsidy के भरोसे मत रहिएगा, बेसिक जो subsidy है वो आपकी हाई होने वाली है। तो अब अपना सॉल्यूशन क्या है, अब आपको क्या करना चाहिए? अगर आप ईवी व्हीकल लेने का प्लान करें तो क्या सचमुच लेना चाहिए? अगर आप पैसे डाउन के चक्कर में जा रहे हो और ईवी क्या सच में आपके लिए बेस्ट है, अब इनका आपको जवाब सुनना जरूरी है। उससे पहले यार वीडियो को लाइक नहीं किया होगा बहुत लोगों ने, कुछ लोग नहीं जुड़े होंगे, तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। आपके इन्फॉर्मेटिव के लिए रोज़ एक वीडियो आती रहती है, तो आपको कुछ कुछ नया सीखने को मिलता रहेगा, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो अगर आप कोई भी ईवी व्हीकल लेने वाले हो तो सबसे पहले बात आप ब्रांडेड ईवी व्हीकल लो, टॉप ईवी व्हीकल लो जो टॉप फाइव में आती है, जैसे कि Ola, Ather, T V S iQube, Chetak, ये सब लो। लोअर की तरफ जाने का कोई भी मतलब नहीं है, वो चले तो शाम तक नहीं तो चांद तक, वैसा वाला हाल है। प्रीमियम लेना तो प्रीमियम ही लेना, बाकी लोअर Scooty ईवी में बिल्कुल भी मत लेना, ठीक है। उसके बाद आपको उसमें से सिलेक्ट करना है कि क्या आपके एरिया में experience centre, service centre proper है। चार्जिंग भी अभी आपको कुछ मंथ में देखने को मिलने वाली है, बट ओला की सर्विस बहुत ख़राब है। एथर एज़ कंपेयर देन कम सेल होती है, बट एथर में भी प्रॉब्लम आती है, तो आपको एथर थोड़ी सी सर्विस में ठीक लगेगी, आपको एक्स्ट्रा पैसा देना पड़ेगा, बट आपकी सर्विस हो जाएगी। सेम चीज़ है, कुछ लोगों को बजाज चेतक सूट करती है, कुछ लोग को नहीं करती है, तो आपके यूज़ के ऊपर डिपेंड करता है और आपको पीक पावर कितनी चाहिए उसके ऊपर डिपेंड करता है और फीडबैक के ऊपर डिपेंड करता है और आपके एरिया में क्या ज़्यादा सक्सेस है उसके ऊपर डिपेंड करता है। तो गाड़ियाँ सभी अच्छी है चलाने के ऊपर, बट अगर ख़राब हो गई तो ख़राब होने के भी चांसेस है। ओला के हंड्रेड परसेंट में से सिक्सटी परसेंट कस्टमर दुखी ही रहते हैं क्योंकि उसकी आफ्टर सेल सर्विस बहुत बेकार है। गाड़ियाँ तो बहुत ही रॉकेट की स्पीड से बिक रही है, बट सर्विस में बिल्कुल ध्यान नहीं दिया जा रहा। तो मैं तो पर्सनली अभी ओला को रिकमेंड करना ही नहीं चाहूँगा क्योंकि आप सर्विस के लिए परेशान हो जाओगे। यार मैं खुद परेशान हो चुका हूँ, एक साल बाद आपको पता चलेगा आपकी गाड़ी में कितनी दिक्कत आ रही है और कोई आपको सुनने को तैयार नहीं होगा। तो ऐसा नहीं कि मेरे साथ प्रॉब्लम है तो मैं आपको मना कर रहा हूँ। मैक्सिमम जो सिक्सटी फोर्टी का रेशियो है, सिक्सटी परसेंट लोग दुखी है, फोर्टी परसेंट खुश है। इसका अच्छा सॉल्यूशन, अगर आप इसको प्यार से चलाएंगे, केयर करेंगे, तो चांसेस कम है कि आपकी गाड़ी ख़राब हो। हालांकि गाड़ी बहुत अच्छी है, बट उसका सॉफ्टवेयर के कारण वो बहुत ज़्यादा नाटक करती है। तो ओला ने सिंपल सा वेरिएंट निकाला है, की वेरिएंट, चुपचाप से आप उसको बुक करा लो, अप्रैल के बाद आपको उसकी डिलीवरी मिल जाएगी, कोई कंझट नहीं है। और लेना है तो ईवी व्हीकल अभी आपको लेना पड़ेगा, एक मंथ का आपके पास और टाइम है, और ओला का ही लेना है तो आपके पास फेब में ना दो चार दिन का और टाइम है। तो इन्हीं बीच आपको डिसाइड करना है आपको ओला लेना है, अगर नहीं लेना तो आप मार्च में आराम से डिसाइड कर सकते हो आपको कौन सा ईवी व्हीकल लेना है, क्योंकि उसके बाद सबकी प्राइस इंक्रीज होने वाली है, चाहे वो एथर हो, चेतक हो, T V S I cube हो, कोई भी कंपनी की इलेक्ट्रिक व्हीकल हो, सबकी प्राइस हाइक हो जाएगी, बिल्कुल भी डिस्काउंट नहीं मिलने वाला। फाइनल बजट भी यही रहने वाला है। तो एक अप्रैल के बाद से आप लोग भूल जाओ कि आपको FAME 2 subsidy और fame 3 subsidy में कुछ नया ऐड होगा या कुछ नए एडवांटेज मिलेंगे और रिडक्शन मिलने वाला है, आप खुद सर्च इसको कर सकते हो। तो मेरी रिकमेंडेशन, अगर आपको ईवी लेना है तो आपके लिए एक मंथ का टाइम है, आप आराम से रिसर्च करो, आराम से कोई बढ़िया सी ईवी लो। और जानना चाहते हो कौन सी ईवी बेस्ट है, किसको लूँ और बजट कितना है, तो नीचे कमेंट करना, अपना स्टेट कमेंट करना, मैं अपना पर्सनल सजेशन दे सकता हूँ। और आपको अभी तो फिलहाल एक लाख के ऊपर ही पे करना पड़ेगा जितने भी आपकी बजट ईवी आ रही है। और Ola S one X series जो है की वाला वेरिएंट वो ज़्यादा बेटर है एज़ कंपेयर देन जितने भी मॉडल है। उसके बाद T V S I cube की तरफ हम चलते हैं, फिर Ola S one pro gen two जो कि अभी वैल्यू फॉर मनी चीज़ें प्रोवाइड करी है, जो क्वालिटी है वो सब चीज़ में ठीक है। और एथर फोर फिफ्टी एस भी आपको क्वालिटी वाइज सभी चीज़ें प्रोवाइड करी है, बट जो इसकी एक्चुअल रेंज है वो एटी से एटी फाइव किलोमीटर। कस्टमर इससे बहुत ज़्यादा हैप्पी भी है, इसमें जो रेशियो है वो एटी ट्वेंटी का रहता है कि बीस परसेंट दुखी रहते हैं और बाकी लोग खुश है। सिर्फ रेंज का इसमें इशू है, चार्जिंग टाइम का इशू है, चार्जिंग टाइम ये आठ घंटा ले लेगा, बाकी और कोई दिक्कत नहीं है। इसके अलावा आप अपनी मन पसंदीदा ईवी की तरफ भी जा सकते हो। तो ईवी लेना है तो आपके पास मार्च तक का टाइम है, उसके बाद प्राइस आपकी इंक्रीज होने वाली है। तो नीचे कमेंट करना आप कौन सी ईवी की तरफ शिफ्ट करोगे और शेयर कर देना जो भी ईवी लेने वाला है अपने दोस्तों के साथ अपने ग्रुप में, प्लीज़ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना दस हज़ार करवाने।